Hey everyone, I am Prianca and welcome और welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, मैं हूँ Mumbai में और मैं एक्सप्लोर करने वाली हूँ Mumbai का Street Market. तो चलो शुरू करते हैं Mumbai के फेमस Kamatipura Market से, जो बहुत ही ज़्यादा फेमस है cloth के लिए, फैब्रिक के लिए। गाइस, यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छी वैरायटी के क्लॉथ्स मिल जाएंगे और वो भी बहुत रीज़नेबल रेट्स पे। इनका collection इतना ज़्यादा है ना कि आपको सब कुछ यहाँ पे मिल जाएगा। तो चलो अभी जानते हैं कि इस मार्केट में हमको रीच कैसे होना है। सो गाइस, अगर आप साउथ Mumbai से हो ना तो सबसे पहले आप सेंट्रल स्टेशन आ जाइए, Mumbai सेंट्रल, और वहाँ से आप बाहर आओगे ना तो आपको टैक्सी मिल जाएगी, शेयरिंग वाली टैक्सी जो पर पर्सन टेन रुपीज़ लेगी और आपको Kamatipura Market पहुँचा देगी। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले ना मैं नवीं गली और दसवीं गली एक्सप्लोर करती हूँ, क्योंकि इन दो गलियों में फैब्रिक्स बहुत ज़्यादा अच्छे मिलते हैं और मोस्टली इन दो गलियों में ही ना पूरा मार्केट बसा है। ओके, तो ये वाली गली है ना, ये दसवीं गली है, जहाँ पे दो चार दुकानें हैं, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन उनका स्टफ़ भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है। मैं इस वीडियो में ना ऊपर हर जगह ना प्राइस मेंशन कर रही हूँ, जिससे आपको आइडिया मिलेगा कि इस मार्केट में किस रेंज से प्राइजेस इनकी चालू होती है। यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छे अच्छे फैब्रिक्स मिल जाते हैं, जो चाहिए ना गाइस आपको मिलता है। यहाँ पे आपको डायबल फैब्रिक भी मिलता है, अगर आप डाई करवाना चाहते हो तो वो इजीली आपको डाई करके भी दे देंगे। इनके अलग से चार्जेस होते हैं फिफ्टी रुपीज़, हंड्रेड रुपीज़, लेकिन आपको जो चाहिए वो यहाँ पे मिल जाता है। सो गाइस, इस मार्केट में ना इनकी प्राइस रेंज चालू होती है टू हंड्रेड पर मीटर, हंड्रेड पर मीटर। अगर कॉटन का कोई फैब्रिक हो तो हंड्रेड से एटी से शुरू हो जाता है। कोई अच्छा मटेरियल हो तो two hundred, three hundred, four hundred, five hundred, six hundred, seven hundred, max to max eight hundred. और अगर आप हैंडवर्क का मटेरियल लेने जाते हो ना गाइस, तो उसकी रेंज होती है बारह सौ, पंद्रह सौ, लेकिन जो क्वालिटी आपको रिसीव होती है ना गाइस, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। यहाँ पे आपको हर तरह का फैब्रिक मिल जाएगा, हर तरह का मतलब हर तरह का फैब्रिक। अगर आपको लाइनिंग्स चाहिए, क्रेप मटेरियल चाहिए, बेसिक अस्तर के लिए आपको कपड़ा चाहिए तो वो भी यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे ना मुझे सबसे ज़्यादा ना इनके ओढ़ने अच्छे लगते हैं, क्योंकि उनका मटेरियल हमको पतला चाहिए होता है और सॉफ्ट चाहिए होता है। तो हर तरह का फैब्रिक गाइस इस मार्केट में मिल जाता है। आप मार्केट को एक्सप्लोर करते हो करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। आठवीं गली, नवी गली में क्या है ना, नवी गली में वेस्टर्न कपड़े भी मिल जाते हैं, बच्चों के कपड़े भी मिल जाते हैं, चप्पल वगैरह भी आपको मिल जाएगी। लेकिन दसवीं गली में ना सिर्फ आपको फैब्रिक मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ हार्डली चार दुकानें हैं वहाँ पे, और लेकिन इतनी अच्छी है ना, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे ये सीक्वेंस का फैब्रिक मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। और अभी जो मैं ये cloth दिखा रही हूँ ना, ये वाला ओढ़ने का cloth है, आपको डाई करवाना है किसी भी शेड में तो आप डाई भी करवा सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे ऑर्गेन्जा के फैब्रिक्स जो थे ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। इनका आप लहंगा बनवा सकते हो, इनका आप ओढ़ना भी बनवा सकते हो, क्योंकि बॉर्डर में डिज़ाइन आई है ना तो ओढ़ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा।
इस मार्केट का collection, ये मार्केट मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि यहाँ पे सब कुछ ना रीज़नेबल रेट्स पे भी मिल जाता है। अगर आपका बजट तीन हज़ार में है ना पूरा लहंगा, ओढ़ना, ब्लाउज़ बनाने का, तो वो आप इजीली बना सकते हो। गाइस यही है वो दसवीं गली और अभी मैं जहाँ पे जूम कर रही हूँ ना, ये दुकानें आप एक्सप्लोर करना बिल्कुल भी मत भूलना। चलो अब मैं आ गई हूँ नवी गली में, जिस गली में ना नेट का फैब्रिक बहुत ज़्यादा मिलता है। इनके पास नेट का फैब्रिक था जिनकी प्राइस 200 से स्टार्ट हो रही थी। कॉटन मटेरियल भी था जो जिसकी प्राइस थी 100। इन मटेरियल से ना, कॉटन मटेरियल से आप सूट्स भी बनवा सकते हो क्योंकि इनके पास दुपट्टा, दुपट्टे का फैब्रिक भी होता है, वो भी प्योर कॉटन में। नेक्स्ट इसी गली में ना kurta sets मिलते हैं, मतलब अ, सूट मटेरियल मिलता है ऐसे हैंडवर्क का, जिनकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और कॉटन के kurta sets भी इस गली में बहुत ही ज़्यादा मिलते हैं। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे कॉट सेट्स मिल रहे थे जिनकी प्राइस थी सिर्फ थाउजेंड। इतने अच्छे अच्छे हैंडवर्क इनके, इनके ऊपर क्या हुआ था और इसकी प्राइस सिर्फ थाउजेंड थी। मुझे बहुत ज़्यादा पर्सनली अच्छी लगी। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे फ्लैट्स मिल रहे थे, टू फिफ्टी में मिल रहे थे। मैंने बार्गेन करने की कोशिश की तो नहीं, इनके यहाँ पे फिक्स प्राइस थी तो उन्होंने कोई बार्गेन नहीं किया। नेक्स्ट गाइस ये वाली जो शॉप है ना, यहाँ पे मुझे पर्सनली आना बहुत पसंद आता है क्योंकि यहाँ पे जो हैंडवर्क के कुर्तास मिलते हैं ना, वो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है और इन भैया से ना मैं हर बार कुछ ना कुछ ज़रूर लेती हूँ। ये आलिया कट का कुर्ता ट्वेल्व हंड्रेड में मिल रहा था, आप बार्गेन करवाओगे ना तो आपको थाउजेंड में मिल जाएगा। सो गाइस यहाँ का collection बहुत ही अच्छा है। अगर किसी को सिर्फ सूट सेट लेना है तो वो लेने आ सकते हैं, kurta सेट लेना है तो, मटेरियल लेना है तो सब कुछ आप यहाँ पे मिल जाएगा। या फिर cloth लेना है आपको, आपको स्टिच करवाना है तो यहाँ पे वो भी पॉसिबल है। नेक्स्ट ना इन्हीं भैया के पास ये हैंडवर्क kurta sets थे जो 800 के थे। इनकी कन, इनका collection, इनका एक्चुअली आप पास से देखोगे ना तो आपको डिज़ाइन प्रॉपर समझ में आएगी, वीडियो में शायद आपको इतना ना समझ में आए। नेक्स्ट गाइस वहाँ पे साड़ीज़ भी मिलती है जिनकी प्राइस स्टार्ट होती है सेवन हंड्रेड, एट हंड्रेड। इन अलग अलग वैरायटी थी और अलग अलग उनकी प्राइजेस भी थी। यहाँ पे गोटा पत्ती का collection भी बहुत ज़्यादा अच्छा था। फ़िलहाल लहरिया का प्रिंट भी आया हुआ था तो उसका भी collection था। इनकी प्राइस अराउंड थ्री हंड्रेड से स्टार्ट होती है और डिपेंड करता है आप जितना हैवी रहो। इनके पास बारह सौ, पंद्रह सौ, दो हज़ार, पच्चीस सौ तक की भी साड़ी आती जो बहुत ज़्यादा हैवी थी, बट आप अपने अकॉर्डिंग पिकअप कर सकते हो। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे ना मेरे को कॉटन की साड़ीज़ दिखी जो भैया सिर्फ थ्री हंड्रेड में सेल कर रहे थे और इतना सॉफ्ट कॉटन था ना, मतलब एकदम मोटा वाला या फिर कड़क वाला कॉटन नहीं था, सॉफ्ट वाला कॉटन था जो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि पहनने के बाद वो सॉफ्टनेस आनी चाहिए अपने में। सो गाइस बहुत अच्छा collection था। नेक्स्ट वहाँ पे आपको चिकनकारी की कुर्तीज़ भी मिल जाती है जिसकी प्राइस सिर्फ थ्री फिफ्टी थी। शॉर्ट लॉन्ग जैसी आपको चाहिए ना वैसी आपको मिल जाएगी।
मुझे chikankarikurti इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती, मतलब ओके लगती है, तो एक ही मैंने पिक की। नेक्स्ट गाइस वहाँ पे लेसेस मिल जाते हैं, मीटर के हिसाब से भी ले सकते हो आप, बंडल के हिसाब से भी ले सकते हो। मीटर के हिसाब से अगर आप लोगे ना तो five rupees per metre, ten rupees per metre ऐसे मिलेगी, और बंडल लोगे तो ऑब्वियसली वो आपको थोड़ा कम पड़ने वाला ही है। तो आप अपने हिसाब से कोई भी वहाँ से लेस भी ले सकते हो। उनकी क्वालिटी भी गाइस बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। जैसे मुझे ये वाली लेस बहुत ज़्यादा अच्छी लगी थी। नेक्स्ट यहाँ पे ना गाइस दुपट्टे मिल जाते हैं फ्लैट रुपीज़ वन फिफ्टी। अगर आप थोड़ा हैवी दुपट्टा, दुपट्टा लोगे तो उसका प्राइस अराउंड टू हंड्रेड टू फिफ्टी तक होगा, लेकिन आपको बहुत अच्छी वैरायटी मिल जाएगी। नेक्स्ट मुझे ना ये फैब्रिक बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। इस पर पूरा ना सीक्वेंस और जरी का वर्क था, जिसकी प्राइस थी ट्वेल्व हंड्रेड पर मीटर। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे आपको प्लेन मटेरियल मिल जाता है पैंट्स के लिए, प्लेन कुर्ती के लिए, या फिर अगर आपको प्लेन लहंगा बनाना हो किसी के लिए भी। और यहाँ पे नवरात्रि के लिए दुपट्टे मिल रहे थे मिरर वर्क के, जो बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे। नेक्स्ट यहाँ पे ड्रेस मटेरियल भी मिल जाता है, इनकी प्राइस थी एट हंड्रेड। हैंडवर्क वाले भी थे, उनकी प्राइस थी थाउजेंड। कॉटन भी थे जिनकी प्राइस थी फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे आपको मिलते हैं ब्राइडल लहंगा, जिनकी प्राइस स्टार्ट होती है थ्री हंड्रेड से। और ये दीदी बहुत ही ज़्यादा स्वीट थे, उन्होंने हमको बहुत अच्छे से दिखाया, पहन के भी दिखाया, बट मैं पिक इंसर्ट नहीं कर पाई। सो गाइस आप यहाँ पे देख लो, यहाँ पर यहाँ का collection, ब्राइडल collection भी होता है, साइडर्स के लिए भी collection मिल जाएगा आपको। एक बार ये मार्केट ज़रूर चेकआउट करना गाइस, आपको ये मार्केट बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगेगा। नेक्स्ट गाइस यह देखो, ये देखो इसी शॉप में अंदर भी बहुत सारा अच्छा collection था। प्लेन में भी लेंगे थे, थोड़े हैवी में भी थे, उससे हैवी में भी थे, सब कुछ मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे आप पैचेस मिल रहे थे, नेक पैचेस, मतलब नेक का जो फ्रंट होता है ना वहाँ पे वो पैचेस लगाने के लिए। इनकी प्राइस स्टार्ट हो रही थी अराउंड टू हंड्रेड से, जो बहुत ज़्यादा अच्छे थे। नेक्स्ट ड्रेस मटेरियल मिल जाता है कॉटन का, फाइव हंड्रेड से स्टार्ट होता है, फाइव फिफ्टी। अब मोस्टली वो सिक्स हंड्रेड ऐसे बोलते हैं, जो हमको फाइव हंड्रेड में दे भी देते हैं। नेक्स्ट क्रेप मटेरियल मिल रहा था फोर्टी पर मीटर, जो बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल भी था, क्योंकि हमको किसी भी लहंगे में नीचे लगाने के लिए क्रेप मटेरियल चाहिए या फिर कॉटन फैब्रिक चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे जीन्स मिल रहे थे जस्ट फॉर रुपीज़ फोर हंड्रेड, जिसकी क्वालिटी बहुत अच्छी थी और प्राइस के हिसाब से भी तो बहुत ज़्यादा अच्छा था। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे ना फेस्टिव लहंगेस भी थे। आ, आ, इनका मटेरियल और collection कैसा होता है ना सबके हिसाब से होता है। यहाँ पे मुस्लिम क्राउड ज़्यादा है तो आपको यहाँ पे मुस्लिम collection भी बहुत ज़्यादा अच्छा मिलेगा, बहुत ही प्रिटी प्रिटी मिलेगा। नेक्स्ट यहाँ पे ना kurta sets भी मिल रहे थे, मतलब सूट सेट्स मिल रहे थे जो बहुत ज़्यादा अच्छे थे। और ये आंटी ना मेरी फेवरेट आंटी है, क्योंकि इनके पास जो collection होता है ना वो पूरे मार्केट में किसी के पास नहीं होता। इनके पास जो कॉर्ड सेट्स का collection होता है ना गाइस, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। ये प्राइस ही है मतलब ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में सेट, फिफ्टीन हंड्रेड में सेट, लेकिन जो क्वालिटी हमको प्रोवाइड होती है ना वो टॉप नॉच।
नेक्स्ट यहाँ पे प्लेन दुपट्टे मिल जाएंगे आपको जस्ट फॉर रुपीज़ वन फिफ्टी, जो बहुत ही प्रिटी प्रिटी और वाइब्रेंट कलर्स में थे। आ, किसी भी आप प्लेन कुर्ती पे ये दुपट्टा लोगे ना तो आपका लुक बहुत ही ज़्यादा बदल जाएगा। नेक्स्ट स्टोरेज बैग मिल रहा था जस्ट फॉर रुपीज़ फिफ्टी। मुझे ये क्यूट लगे। एक्चुअली इनमें ना बहुत सारे मतलब बड़े भी थे, हंड्रेड रुपीज़ वाला भी था, टू हंड्रेड वाला भी था, ऐसे बड़ा वाला भी था जैसे टू फिफ्टी वाला, इनके पास सारे थे। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे ना अभी आलिया कट पैटर्न बहुत ही ज़्यादा चल रहा है और ये कुर्ता स्टार्ट हो रहे थे थाउजेंड एट हंड्रेड, अलग अलग सबकी प्राइस थी। ये एक पूरा कॉर्ड सेट था जिसकी प्राइस थी ट्वेल्व हंड्रेड, जो ओके था क्योंकि अगर हैंडवर्क आ जाता है ना उस पर तो इतना तो लगता ही है। नेक्स्ट गाइस नेट फैब्रिक मिल जाता है इस गली में टू हंड्रेड पर मीटर। इतना प्रिटी फैब्रिक लगाना मुझे ये, मतलब वो भी सिर्फ टू हंड्रेड में बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। अ, इसके ऊपर जो डिज़ाइन है ना वाइट कलर की, वो बहुत ही ज़्यादा लुक दे रही है, मतलब एम्ब्रॉयडरी की हुई है इस पर, जो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और बहुत ही ज़्यादा अच्छी। इसकी आप साड़ी भी बनवा सकते हो, लहंगा भी बनवा सकते हो, कुछ भी बनवा सकते हो। नेक्स्ट गाइस ये यहाँ पे kurta sets मिल रहे थे बिना दुपट्टे के, जिनकी प्राइस थी जस्ट सिक्स हंड्रेड। गाइस अगर आप नियर बाय हो ना तो प्लीज़ मार्केट ज़रूर एक्सप्लोर करना, और मे बी शायद आपने एक्सप्लोर किया हो, बट गाइस अभी ना इसका यहाँ का collection वगैरह बहुत ही ज़्यादा बदला है क्योंकि फेस्टिवल सीज़न स्टार्ट हो गया है ना, तो यहाँ का collection भी बहुत ही ज़्यादा प्रिटी आया है। यहाँ पे kurta sets वगैरह सब कुछ मिल रहा था। मतलब इस मार्केट में ना गाइस टाइमिंग बोलती हूँ, आप इस मार्केट में ना फोर ओ क्लॉक को आना, उसके पहले तो ये मार्केट खुलता भी नहीं है क्योंकि ये फोर ओ क्लॉक को ही मार्केट खुलता है और अराउंड टेन थर्टी तक ये मार्केट खुला रहता है। एक्चुअली नाइट मार्केट ही है, तो यहाँ पे अगर आप फोर ओ क्लॉक आओगे ना तो थोड़ा थोड़ा मार्केट खुलता रहेगा और आप देखते रहोगे, और जो जिसकी नज़र सबसे पहले पड़ती है ना उसको वो अच्छा मिल ही जाता है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे इयरिंग्स मिल रहे थे जस्ट फॉर रुपीज़ हंड्रेड। नवरात्रि के हिसाब से बहुत ही अच्छे झुमके थे, मुझे ये वाले बहुत ज़्यादा अच्छे लगे थे। इनके पास एक्चुअली collection बहुत ज़्यादा अच्छा था, पता नहीं झुमकों का कैसे। ये वाले अच्छे थे, मैं आगे और दिखाऊंगी ना, वो वाले भी बहुत ज़्यादा अच्छे थे। नेक्स्ट ये वाले जो मुझे अच्छे लगे, मुझे ऐसे सिंपल लाइट वेट बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। नेक्स्ट ये मुझे मल्टी कलर में बहुत प्रिटी लगा, मतलब ये ना मेरे सारे आउटफिट्स नवरात्रि आउटफिट्स पे इजीली चला जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे नेल्स मिल रहे थे एटी रुपीज़ पर पैक था, बट इनके क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी थी नो डाउट। इनके पास मेकअप ब्रशेस थे, मेकअप प्रोडक्ट्स थे, ब्यूटी स्पंज थे, बहुत कुछ था। नेक्स्ट यहाँ पे हैंडवर्क की लेसेस मिल रही थी, नाइन मीटर्स भी मिलती है, अगर आपको मीटर मीटर के हिसाब से चाहिए तो वो भी ले सकते हो। इसकी प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ पर मीटर मीटर थी, किसकी थर्टी थी, किसकी फोर्टी थी, सब कुछ मिक्स था गाइस। नेक्स्ट यहाँ पे आपको ऐसे एम्ब्रॉयडरी की लेसेस भी मिल जाएगी नेट फैब्रिक में। यहाँ पे आपको फ्रिल की लेसेस भी मिल जाएगी जो स्टार्ट हो रही थी टेन रुपीज़ पर मीटर से। यहाँ पे आपको जो लेसेस होते हैं ना कॉटन की, कॉटन ड्रेसेस पे लगाने वाली, वो सारी सब कुछ मिल जाएगी। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे जो फैब्रिक मिल रहा था ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। इस फैब्रिक की प्राइस थी जस्ट रुपीज़ थ्री हंड्रेड और मुझे ये अच्छा लगा। इसमें जो प्रिंट्स थे ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे अच्छे थे। नए नए प्रिंट्स आए हैं, अगर आप निकाल के खोल के देखोगे ना तभी आपको मटेरियल कैसा है, टच करने के बाद वो कैसा फील हो रहा है आपको पता चलेगा। प्लस यहाँ पे जो डायबल फैब्रिक था ना वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, बहुत ही ज़्यादा मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। गाइस यहाँ के लोग भी ना बहुत ही ज़्यादा अच्छे, मतलब शॉपकीपर्स वगैरह, ओनर्स वगैरह सब कुछ ना अच्छे से आपको एड्रेस करते हैं, आपको अच्छा अच्छा collection दिखाते हैं। सो गाइस एक बार इस मार्केट में आकर इस मार्केट को ज़रूर एक्सप्लोर करना। नेक्स्ट मैंने ना नवरात्रि के लिए बेल्ट्स देखे, ये एक्चुअली लेसेस है, लेकिन इसको आप बेल्ट की तरह मतलब मीटर के हिसाब से देते हैं ना तो आप कट करवा के बेल्ट्स की तरह भी यूज़ कर सकते हो। मुझे पर्सनली बहुत अच्छे लगे तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आपके साथ भी शेयर करूँ, जिससे आपको भी आइडिया मिलेगी कि इस लेस से आप बेल्ट बनवा सकते हो। नेक्स्ट गाइस ये एक दुकान है जहाँ पे चुन्नी को डाई करते हैं। जो अपना दुपट्टा होता है ना, अगर आपको मैचिंग कलर में नहीं मिल रहा है ना तो आपको ये डाई करके भी देते हैं। इनके पास दुपट्टों का collection होता है और पैंट्स का collection होता है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे वेस्टर्न ड्रेसेस भी मिलते हैं जिनकी प्राइस स्टार्ट हो रही थी जस्ट रुपीज़ थ्री हंड्रेड से। नेक्स्ट यहाँ पे ये कॉर्सेट मिल रहा था just for rupees four hundred, flat four hundred में दे रहे थे ये भैया। और ये आजकल बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में, मैंने बहुत ही इन्फ्लुएंसर्स को ये पहनते हुए देखा है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पे लटकन्स मिल जाते हैं लहंगे के लिए, ब्लाउजेस के लिए, जिनकी प्राइस स्टार्ट होती है फिफ्टी पर पेयर। एक पेयर में आपको दो मिल जाएंगे और इनकी क्वालिटी गाइस बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। मैंने लास्ट ईयर लिए थे जो अभी तक मेरे वैसे के वैसे हैं और मैंने उनको बहुत यूज़ किया है, बट वो अभी तक बहुत अच्छे हैं। नेक्स्ट ना यहाँ पे आपको रेडीमेड ड्रेसेस भी मिल जाएंगे जिनकी प्राइस स्टार्ट होती है एट हंड्रेड। आपको शरारा सेट्स मिल जाएगा, आपको लहंगा सेट भी मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पे बच्चों के शूज़ मिल रहे थे, फ्लैट्स मिल रहे थे just for rupees one fifty. Next guys यहाँ पे ना टॉप्स भी मिल जाते हैं जिनकी प्राइस स्टार्ट होती है फिफ्टी रुपीज़ से। हाँ, यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ में भी आपको टॉप मिल जाएगा। और ये जो ऐसे स्टैंड्स पे लगे हैं ना वो आपको जस्ट रुपीज़ हंड्रेड में मिलेंगे। नेक्स्ट गाइस इस यहाँ पे ना मैं बाहर निकल रही थी तो मेरे को ये फ्लावर्स दिखा जस्ट फॉर रुपीज़ वन फिफ्टी, तो मैंने ये ज़रूर पिक किया है मेरे लिए। मुझे ऐसे ऐसे चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। I hope आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।